Quaid-e-Azam zindabad. Pakistani movie समीक्षा। Quaid-e-Azam zindabad एक 2022 Pakistani action comedy film है, जो Fizza Ali Meerza और Nabeel Qureshi द्वारा लिखित, Nabeel Qureshi द्वारा निर्देशित और Filmwala Pictures के बैनर तले Mehdi Ali और Fizza Ali Meerza द्वारा निर्मित है। Film में Fahad Mustafa, javed sheikh और Mahira khan के अलावा Nayyar Ejaz और Mehmood Aslam जैसे कलाकार हैं। Film में Mahira khan और Fahad Mustafa द्वारा फिल्माए गए गाने दिल कराए के लिए एक स्थानीय कलाकार द्वारा अपनी तरह का पहला पाकिस्तानी हाथ से तैयार एनिमेशन भी दिखाया गया है। कोविड 19 महामारी के कारण लॉकडाउन प्रतिबंध शुरू होने से पहले फिल्मांकन पूरा हो चुका था। पोस्ट प्रोडक्शन 2020 में किया गया था। हम फिल्म्स और एवरेडी पिक्चर्स द्वारा वितरित film 8 जुलाई 2022 को रिलीज हुई थी। Film को समीक्षकों से मिश्रित समीक्षाएं मिलीं, जिसमें इसकी पटकथा की आलोचना और निर्देशन की प्रशंसा शामिल थी। इसने 22वें लक्स स्टाइल अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ film का पुरस्कार जीता। कराची में अपने अपराध विरोधी कर्तव्यों का पालन करते हुए इंस्पेक्टर गुलाब ने डीआईजी बाबर से उसकी पदोन्नति रोकने का अनुरोध किया ताकि वह उसके अधीन रिश्वत इकट्ठा करना जारी रख सके, जो एक भ्रष्ट राजनेता राणा के लिए काम करता है, जिसके पास एक शेर है। एक दिन ड्यूटी के दौरान गुलाब का सामना जिया से होता है, जिसका सेलफोन तब छीन लिया गया था जब वह पालतू जानवरों को बचा रही थी। जैसे ही वह उसके प्यार में पड़ जाता है, वह उसका सेलफोन वापस ले लेता है और उसके करीब आने की कोशिश में उसे अपने पशु आश्रय के लिए अलग-अलग पालतू जानवर देना शुरू कर देता है, लेकिन ऐसा लगता है कि उसे उन्हें पालने में कोई दिलचस्पी नहीं है क्योंकि वह उसके हमस्टर पर नियंत्रण खो देता है। गुलाब आम फेरी वालों को ठगना जारी रखता है और कुछ लोगों को वीआईपी लोगों के लिए जगह छोड़ने की धमकी देता है जिन्होंने उसे भारी रिश्वत दी है। इसका अधिकांश भाग राणा के स्थान पर एक गुप्त लॉकर में रखा गया है, जबकि गुलाब स्वयं इसमें से कुछ रखता है। बाद में जब गुलाब के पिता मुनीर को पता चलता है कि वह अपने द्वारा एकत्र की गई रिश्वत को गुप्त रूप से अपने घर में रखता है, तो मुनीर इस दर्द से मर जाता है कि उसके बेटे ने भी मोहम्मद अली जिन्ना का सम्मान करने के लिए 20 साल पहले उसे जो सबक सिखाया था उसे नजरअंदाज कर दिया है और उसका पालन करना शुरू कर दिया है।
गुलाब का शोक मनाते हुए वह अभी भी इस तथ्य को नजरअंदाज करता है कि उसके पिता ने उसे हलाल आय पर पाला था क्योंकि उसने अपने पिता के आदेशों पर अपनी इच्छा को प्राथमिकता दी थी, इसलिए उसे पाकिस्तानी रुपए के नोटों पर जिन्ना की तस्वीरें गायब मिली, जिसे उसके सहायक रोनाक ने भी नोटिस किया, यह मानते हुए कि जिन्ना देखरेख करता है उनकी कमाई, और अब वह इस बात से परेशान है कि उन्होंने क्या किया। उन्होंने जो देखा उसकी पुष्टि करने के लिए उन्होंने हराम आय वाले लोगों के प्रति जिन्ना के सम्मान के बारे में जागरूकता साझा की और जल्द ही उन लोगों ने भी जिन्ना की तस्वीर गायब पाई, जिनमें बाबर और राणा भी शामिल थे। इस प्रकार उनके करेंसी नोट अब नकली लगते हैं। जैसे ही जिया गुलाब के कामों के बारे में जानने के बाद क्रोधित हो जाती है, गुलाब को अपनी सभी गलतियों का एहसास होता है और वह एक नया पत्ता बदल देता है। वह अपनी टीम द्वारा बनाई गई लोगों की सूची का पालन करके माफी नोट के साथ पैसे लौटाता है। वह एक फेरी वाले के साथ दुर्व्यवहार करने पर एक अधिकारी को सार्वजनिक रूप से पीटता है, जिससे विवाद खड़ा हो जाता है। हालांकि वह अपने वरिष्ठों बाबर और राणा को मजार कायद पर जिन्ना से माफी मांगने के लिए भी कहता है, जिसे राणा नजरअंदाज कर देता है और इसके बजाय विधानसभा में बिल का अनुरोध करता है कि या तो मुद्रा नोटों से जिन्ना की तस्वीर को पूरी तरह से हटा दिया जाए या इसके बजाय यूएस का उपयोग शुरू किया जाए। इस अधिनियम के खिलाफ और अपनी निजी संपत्ति पर एक जंगली जानवर रखने के खिलाफ कई सार्वजनिक विरोध प्रदर्शन हुए। बाद वाले विरोध का नेतृत्व जिया ने किया था। जल्द ही गुलाब राणा के खिलाफ वारंट मांगने की कोशिश करता है क्योंकि वह एकत्र की गई रिश्वत का खुलासा करता है। इसके बजाय वह जिया की शिकायत पर वहां घुस जाता है, जिसके बाद शेर को पुलिस को सौंप दिया जाता है, जो अब उसे सुरक्षित रूप से जंगल में ले जाएगी। इस बीच राणा अपना घर जलाकर और बाबर को सूचित करके भागने की कोशिश करता है। हालांकि गुलाब ने राणा के निजी जेट से सारा पैसा वसूल कर लिया और शहर में हो रहे पैसे को आम लोगों के लिए उड़ा दिया क्योंकि उसे बाबर से एक आदेश मिला, जिसे अपने सच्चे कर्तव्य का भी एहसास हुआ, जबकि गुलाब कराची के क्लिफ्टन बीच में जेट के साथ डूब गया। राणा को गिरफ्तार कर जेल में डाल दिया जाता है क्योंकि पुलिस उसका रास्ता बदल देती है और पुनर्जीवित गुलाब राणा को उसके भ्रष्ट आचरण के लिए थप्पड़ मारने के लिए वहां आता है।
जैसे ही गुलाब इस मामले से मुक्त हो जाता है, वह देखता है कि उसके वेतन पर जिन्ना की तस्वीर फिर से दिखाई देती है, जो उसे कुछ समय में पहली बार मिलती है, यह मानते हुए कि उसके पिता मुनीर और राष्ट्रपिता जिन्ना अब उसके कार्यों से खुश हैं। वह अपनी पदोन्नति स्वीकार करता है और अपने वेतन से वह और जिया एक दूसरे के लिए प्यार का इजहार करते हैं और शादी करने का प्रस्ताव रखते हैं।